गंदगी भी हो जाती है पटाके स्यादा जलाने से पटाके खुल के चलाएं दिवाली है अके साल में यह की बार आती है और कोई एक्सिडेंट वगेरा यह सब कुछ होते रहते हैं इस फटाके के चक्कल में प्रॉब्लम भी हमें ही होती है पटाका नहीं चोड़न दे हैं पटाके तो सभी जिवा जलते हैं अभी तो दिवाली है इतने लोगडाउन लगाता अब सेल्ड़ेट भी करता है तो साल में एक बार आता है तो लोग ऑगास थोड़ा बहुत तो बनता है ज्यादा तो नहीं प्रदूशन फेलता है मानते हैं लेकिन थोड़ा बहुत तो इंजोए करेंगे दो साल से वैसे भी दिवाली मनी काया नंग से मतलब मैं नहीं समझता कि ऐसा अलावड होने भी चाहिए कि देखो दिवाली साल बर में एक बार आती है तो हसी कुछ से करना चाहिए ना थोड़ा ज्यादा दूम दढ़ा करने लेकिन थोड़ा बहुत बच्चे थोड़ी सेलिविरेशन तो करेंगे जलाने चाहिए यह हमारे खुशी का तवार है और उसके लिए बढ़िया रहे रहता कर थोड़ी जलाएंगे तो लिमीट से छोड़ो ज्यादा परदूसन नहीं हो देवाली बटा के चलाई रहे हैं तो परियावन को परदूसन फलाने वाले पठागी इनको तो बंद कर दे बैटर ओप्सन है यह एक तो देखो तोड़ा था पैसा को भी तोड़ा वेश्टेज हो जाता तो क्या मतलब है जलाओ कम जलाओ भाई मज़े तो करो ना चोटे मतलब भठाके वह तो चले ज़िए ज़िए बड़े भठाके बगेरा है ना वो नहीं चलने चाहिए इससे कु अगर ऐसे अगर अपन भठाके छोड़ते रहेंगे तो वो अपने लिए नुकसान है जिसे आज कैंसर वगरे यह इन परदूशन की वज़े से ही हो रहा है सर आप नहीं चोड़ते हैं प्टार के चलाने से नहीं चोड़ते हैं यह एंप स्टार के चलाने चाहिए या फी नहीं यह पूब्लिक पर ही छोड़त दो क्यूंकि कुछ को पठा के पसंद है तो कुछ को नहीं आप इस बारे में क्या सोचते हैं आप भी अपनी राय कॉमेंट करके ज़रूर बताएगा वैल आप सभी को हमारी तरफ से दिपावली की हार्दिक्षप कामना है